Hello student, मैं Shankar Kumar, स्वागत है आप सभी का जादूगर math में। class 10th वाले का यानी द्वितीय शाब्दिक परीक्षा हिंदी का ये ओरिजिनल question paper है। मेरे डियर स्टूडेंट, class 10th वाले सब ध्यान से सुनिए। class 10th वाले का द्वितीय शाब्दिक परीक्षा यानी कल से आप लोगों का एग्जाम है, ठीक है। ये ओरिजिनल question paper है। आप लोग बोल रहे थे सर ओरिजिनल question paper दिखाइए, तो द्वितीय शाब्दिक परीक्षा का ये ओरिजिनल question paper आप यहाँ पे देख सकते हैं। और 2022-23 मतलब इससे जो है आपको बिहार बोर्ड में भी पूछा जाता है क्वेश्चन, ठीक है। तो यहाँ पे वर्ग दसम हिंदी, यहाँ पूर्णांक 100 है और यहाँ पे समय 3 घंटे 15 मिनट, जो कि आप जानते ही हैं। परीक्षार्थी यथासंभव अपने शब्दों में ही उत्तर दे, अपने शब्द में ही उत्तर देना है और ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों आपको क्लियर करवाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके और वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिए सभी को, ताकि सभी को लाभ मिले। सबसे पहले यहाँ पे खंड अ में आपका दिया रहेगा वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जिसको हम लोग ऑब्जेक्टिव कहते हैं। ध्यान से सुनिए मेरे बात को। यहाँ पे पहला क्वेश्चन में रहेगा यानी 60 ऑब्जेक्टिव रहेगा, 1 से लेके 60 ऑब्जेक्टिव आपको बनाना कितना है, 50, 50 ही बनाना है। इसके बाद डॉक्टर रामविलास शर्मा का जन्म किस गांव में हुआ था, ये चीज़ आपको बताना है और ध्यानपूर्वक आपको कंप्लीट कर लेना है और सभी को शेयर भी कर देना है, घबराना नहीं है, आपको 100 में 100 नंबर आएगा, ठीक है। चलिए एक का आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऊंच गांव सानी, ये ऑप्शन आपका हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे रहेगा काला पानी किसकी रचना है, काला पानी किसकी रचना है, तो 2 का आंसर आपका हो जाएगा ईश्वर पेटलीकर। जी हाँ, इसका जो भी question paper हम डाले थे वो हूबहू आपको मिला है, आप देख सकते हैं। और यही क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा कल। बहादुर पाठ के लेखक कौन है, तो आप जानते हैं तो आंसर भी दे सकते हैं, अमरकांत। क्या हो जाएगा इसका आंसर, अमरकांत हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे दिया है चौथा, बहादुर के पिता की मृत्यु कैसे हुई थी, बहादुर के पिता की मृत्यु कैसे हुई थी, तो 4 का सही आंसर क्या हो जाएगा, युद्ध में, ऑप्शन इसका यानी बी सही आंसर हो जाएगा। मंगू की माँ को कुल कितनी संतानें थी, आपको कंप्लीट करके जाना है मेरे डियर स्टूडेंट। 5 का सही आंसर आपको बताना है, तो इसका हो जाएगा 4, ऑप्शन इसका डी आंसर हो जाएगा। वैसे चोरी यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही अच्छा अच्छा क्वेश्चन आपको पूछा गया है और आंसर शीट हम जो है दिखा देते हैं आपको, ताकि जो है आपका समय बहुत कम लगे, बहुत कम समय में ज़्यादा आपका तैयारी हो। चलिए आइए हम दिखाते हैं, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, ठीक है। question paper वैसे टीचर का कहना था कि question paper को मत डालना, लेकिन हम फिर भी आप लोगों को question paper डाल दिए और दिखा दिए हैं थोड़ा सा, ठीक है, ताकि आप लोगों को विश्वास हो। और इसलिए कहा है नहीं डालने क्योंकि टीचर इनमें पकड़े जा सकते question paper वायरल होने पे, ठीक है। तो आज्ञा का पालन किए हैं इसके लिए सॉरी। चलिए क्वेश्चन का आंसर शीट आपको दिखाते हैं।
चलिए ये रहा आपका आंसर शीट, एक का ए में और दो का बी, तीन का बी, चार का बी, पाँच का डी, छः का सी। इस तरह से आपको लिखते जाना है, कॉपी निकालिए और लिखते जाइए। चलिए स्वाइप करते जाते हैं, आप लिखते जाइए और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सात का डी हो जाएगा, आठ का सी हो जाएगा, नौ का बी में देना, देना है आपको, नौ का आपको बी में देना है, दस का बी में देना है, ग्यारह का सी में, ठीक है। इसके बाद बारह का डी में और तेरह का जो आंसर हमको पता नहीं था, आपको पता होगा तो दे दीजिएगा। चौदह का सी, पंद्रह का डी, सोलह का बी। इसके बाद यहाँ पे सत्रह का सी, अठारह का ए, उन्नीस का डी, बीस का सी और इक्कीस का बी, बाईस का बी, चौबीस का जो यहाँ पे, अ, तेईस का सी, चौबीस का बी और पच्चीस का सी। इस तरह से आपको कॉपी में लिख लेना है, ठीक है, ताकि जो है आपको कोई दिक्कत ना हो। छब्बीस का ए में, सत्ताईस का सी में, अट्ठाईस का बी में, उनतीस का सी में, तीस का ए में, इकतीस का बी में। इसके बाद यहाँ पे बत्तीस का सी में, तैंतीस का क्वेश्चन आंसर का हमको पता नहीं था, ठीक है, तैंतीस आप बना लीजिएगा। इसके बाद चौंतीस का डी में, पैंतीस का बी में, छत्तीस का बी में, सैंतीस का बी में। इसके बाद अड़तीस का सी में, उनचालीस का सी में, चालीस का डी में, इकतालीस का बी में, बयालीस का बी में, तैंतालीस का ए में, चौवालीस का सी में, पैंतालीस का सी में, ठीक है। तो ये जो जितना बचा हुआ है, तो ये क्वेश्चन आंसर जो हम तैयार किए आपका आंसर शीट आप इतना कंप्लीट कर लेते हैं तो कम से कम जो है आपका 80 प्लस जाएगा। और सब्जेक्टिव का बात रहा तो सब्जेक्टिव अगले वीडियो में हम डाल देंगे। चैनल को आप लोग जल-, जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल घंटी को दबा कर ऑन कर दीजिए। और टेलीग्राम आप लोग ज्वाइन नहीं किए हैं तो टेलीग्राम आप लोग जल्दी से जाइए ज्वाइन कीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्योंकि वहाँ पे सब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको तुरंत प्राप्त होता है, इसमें थोड़ा सा लेट भी हो जाता है, ठीक है, यूट्यूब पे यानी चैनल पर। तो जल्दी से जाइए टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।